Hello friends, welcome all of you in quality and facts. दोस्तों UGC NET political science unit seven का आज हम लेक्चर नंबर नाइन स्टडी करेंगे और इसके थ्रू हम स्टडी करेंगे National Unity को। तो राष्ट्रीय एकता से संबंधित महत्वपूर्ण जो तथ्य हैं उसको इस वीडियो में समझने की हम कोशिश करेंगे। तो शुरू करते हैं इस लेक्चर को। सबसे पहले देख लेते हैं इंट्रोडक्शन में कि आखिर National Unity है क्या और ये हमारे सिलेबस में क्यों लगा है और किस तरीके से इसको स्टडी करना है। भारतीय संविधान में राष्ट्र की एकता के लिए कई प्रकार के प्रबंध किए गए हैं। राष्ट्रीय एकता को ध्यान में रखते हुए ही भारत में संघात्मक व्यवस्था को अपनाया गया है। भारतीय संविधान में कहीं भी संघ शब्द का प्रयोग नहीं हुआ है, बल्कि भारत को राज्यों का संघ कहा गया है। इसके पीछे कारण यह है कि भारत ने ना तो पूर्णतः संघात्मक व्यवस्था को अपनाया है, ना ही एकात्मक व्यवस्था को अपनाया है, बल्कि भारत एक अर्ध संघात्मक राज्य है, यानी भारत एक क्वासी फेडरलिज्म है। क्वासी फेडरलिज्म मतलब आधा इसमें संघात्मक प्रवृत्ति है और आधी इसमें एकात्मक प्रवृत्ति है। भारत स्वतंत्रता से पहले 565 छोटी बड़ी देशी रियासतों में बटा हुआ था और हर रियासत के अपने कानून और नियम थे। उनमें से कुछ रियासतें ऐसी थी जो भारत में जुड़ने के बाद मनमानी कर सकती थी या निजी स्वार्थों के चलते भारतीय संघ को छोड़ भी सकती थी। दूसरी तरफ भारत के प्रांत अगर अधिक शक्तिशाली होते तो वो कभी भी राज्य के खिलाफ जा सकते थे, जिससे राष्ट्रीय एकता को धक्का लगता। राष्ट्रीय एकता को ध्यान में रखते हुए ही केंद्र को अधिक शक्तिशाली बनाया गया और राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर के सारे मुद्दे केंद्र ने अपने पास रखे हैं। इसके साथ ही राज्यों से संघ में मिलने की तो आज़ादी दी गई थी, लेकिन अलग होने का अधिकार राज्यों को नहीं दिया गया। और कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भारतीय फेडरलिज्म के बारे में किस चिंतक ने क्या कहा, तो केसी वियर ने भारत को अर्ध संघात्मक राज्य कहा है। केसी वियर भारत को क्या कहता है? क्वासी फेडरलिज्म या सेमी फेडरलिज्म कहते हैं केसी वियर। भारतीय व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए मॉरिस जॉन्स ने इसे सौदेबाजी का संघ कहा। जिस तरीके से सौदेबाजी होती है एक व्यापारी और खरीदार के बीच, वैसे ही भारत में भी सौदेबाजी का संघ है, यानी राज्यों और केंद्र के बीच सौदेबाजी चली रहती है।
ग्रैनविले ऑस्टिन ने भारत को सहकारी संघवाद की संज्ञा दी है, यानी कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। इंडिया के फेडरलिज्म को किसने कहा है? ग्रैनविले ऑस्टिन ने। वहीं आइवर जेनिंग्स इसे केंद्रीकरण प्रवृत्ति वाला संघ कहता है। केंद्रीकरण प्रवृत्ति वाला संघ मतलब पूरा का पूरा केंद्र की ओर झुका हुआ संघ है, ये कहा आइवर जेनिंग्स ने भारत को। तो कई बार इस तरीके की कोटेशंस डायरेक्ट भी पूछी जाती है कि कौन भारतीय संघ को किस प्रकार से कहता है। तो यहाँ पे संघ के बारे में, संघात्मक व्यवस्था के बारे में चर्चा हमने इसलिए की क्योंकि भारत में जो संघात्मक व्यवस्था अपनाई गई है वो इसीलिए अपनाई गई है ताकि National Unity को बढ़ावा दिया जा सके। तो सबसे पहले यहाँ पे समझना जरूरी होता है National Unity के डायमेंशंस को, यानी राष्ट्रीय एकता के वो कौन-कौन से आयाम हैं जिसके द्वारा किसी देश की National Unity को सुदृढ़ किया जा सकता है। किसी भी राज्य की राष्ट्रीय अखंडता एकता पर निर्भर करती है। नेशनल इंटीग्रेशन या नेशनल जो हमारी अखंडता होती है वो राष्ट्रीय एकता पर निर्भर करती है। राज्य के विकास के लिए ये आवश्यक है कि राज्य के अंदर रहने वाले विभिन्न लोगों में एकता की भावना हो और यही भावना राष्ट्रीय एकता का सार है। राष्ट्रीय एकता के निम्नलिखित आयाम हैं। सबसे पहला आयाम है राजनीतिक आयाम। देश की राजनीति क्षेत्रीय हितों की अपेक्षा राष्ट्रीय हितों पर बल देने वाली होनी चाहिए। तो राष्ट्रीय एकता का सबसे बड़ा और सबसे महत्वपूर्ण जो आयाम होता है वो होता है पॉलिटिकल डायमेंशन। अगर पॉलिटिकल डायमेंशन हमारे पास ऐसी है, राजनीतिक इच्छा शक्ति ऐसी है, राजनीतिक जो दल है हमारे वो ऐसे हैं जो क्षेत्रीय हितों की अपेक्षा राष्ट्रीय हितों को महत्व देते हैं, तो राष्ट्रीय एकता स्थापित की जा सकती है। दूसरा है सामाजिक आयाम। राष्ट्रीय एकता के लिए सामाजिक एकता तथा सामाजिक एकता का होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। यद्यपि भारतीय संविधान द्वारा छुआछूत को समाप्त किया गया है, ठीक है, सामाजिक आयाम में हम देखते हैं National Unity के लिए जो खतरनाक चीज थी वो थी जातिवाद। हालाँकि छुआछूत को खत्म कर दिया है, फिर भी समाज में जाति पाति की इस समस्या का पूर्ण रूप से अंत नहीं हुआ है। इसके अतिरिक्त भाषा, धर्म इत्यादि के आधार पर भारतीय लोगों में भेदभाव बना हुआ है। जब तक इन सीमाओं को नष्ट नहीं कर दिया जाता, भारत में राष्ट्रीय एकता की समस्या बनी रहेगी। तो सामाजिक आयाम में कई ऐसे रूढ़ियाँ हैं, कई ऐसी कुरीतियाँ हैं जिनको अगर ख़त्म किया जाए तो आसानी से राष्ट्रीय एकता की स्थापना हो सकती है। नेक्स्ट आपका है इकोनॉमिक डायमेंशन यानी आर्थिक आयाम। भारत की जनसंख्या का एक बहुत बड़ा भाग निर्धनता तथा भुखमरी का शिकार है।
जबकि कई लोग विलासिता का जीवन जी रहे हैं। इसके अतिरिक्त देश के कुछ भाग अन्य भागों की अपेक्षा बहुत ही अविकसित तथा पिछड़े हैं। भारत में विभिन्न क्षेत्रों का असंतुलित आर्थिक विकास भी राष्ट्रीय एकता के लिए बहुत बड़ी बाधा है। यानी इकोनॉमिक आयाम की अगर हम बात करें, इकोनॉमिक डायमेंशन की अगर बात करें, अगर सभी लोगों का संतुलित विकास हो, अमीर और गरीब के बीच खाई ज़्यादा ना हो, कुछ राज्य ज़्यादा अमीर और कुछ राज्य ज़्यादा गरीब ना हो, तो लोगों के बीच क्या है, National Unity की भावना का प्रसार हो सकता है। सांस्कृतिक आयाम, सभी लोगों को अपनी संस्कृति से घनिष्ठ लगाव होता है और ये उन्हें राष्ट्रीय मुख्य धारा से दूर रखने का भी कारण बनता है और उन्हें एक साथ लाने का भी कारण बन सकता है। लोग अपनी संस्कृति की अलग पहचान बनाए रखना चाहते हैं और इसके कारण कई बार उग्रवादी और आतंकवादी आंदोलन भी किए जाते हैं। तो इसको जब भी आप देखते हैं, कल्चरल फैक्टर को दोनों तरीके से देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप इंडियन कल्चर की अगर बात करते हैं तो उसमें सभी प्रकार के जो रिलीजन है, सभी प्रकार की लैंग्वेज है, सभी प्रकार के जो मूल्य है वो सब आ जाते हैं इंडियन कल्चर में। लेकिन इंडिया के अंदर जो कल्चर है वो इंडियन कल्चर ना होकर हिंदू हिंदू सभ्यता, मुस्लिम सभ्यता या फिर ईसाई सभ्यता, सिख सभ्यता, तो ये अलग-अलग जो आइडेंटिटी है, कल्चरल आइडेंटिटी, ये नेशन को तोड़ती है। अगर एक राष्ट्रीय एकता की भावना को विकसित करना है तो धर्म, जाति, लिंग और जो ये आपका स्पेसिफिक एथनिसिटी है, इसके स्थान पे क्या है, इसके स्थान पे राष्ट्रीय भावना को अपनाना पड़ेगा। नेक्स्ट है मनोवैज्ञानिक यानी साइकोलॉजिकल डायमेंशन। डॉक्टर राधाकृष्णन ने एक बार कहा था, राष्ट्रीय एकता कोई मकान नहीं है जिसे ईंटों और गारे से बनाया जा सकता है। यह कोई औद्योगिक योजना भी नहीं है जिसे विशेषज्ञों द्वारा विचार और लागू किया जा सकता है। इसके विपरीत एकता एक विचार है जो अवश्य ही लोगों के मन में समा जाना चाहिए। ठीक है, तो डॉक्टर राधाकृष्णन ने बिल्कुल सही कहा था कि जो National Unity है ये कोई फिजिकल अवधारणा नहीं है, ये एक साइकोलॉजिकल अवधारणा है। जब तक लोग अपने मन में किसी राष्ट्र के प्रति प्रेम नहीं जगा लेते तब तक राष्ट्रीय एकता का होना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। राष्ट्रीय एकता को साइकोलॉजी में ढालने के लिए कई प्रयास स्टेट करता है, जैसे कि आपका नेशनल एंथम है, आपका राष्ट्रगान है, उसके प्रति एक साइकोलॉजिकल भावना पैदा की जाती कि राष्ट्रगान हमारा बहुत ही सम्माननीय एक आ, गान है और इसका हमें सम्मान करना चाहिए, राष्ट्रगीत का सम्मान करना चाहिए। वैसे ही साइकोलॉजिकल जो डायमेंशन है उसमें स्पोर्ट्स भी आ जाता है, लाइक क्रिकेट हो गया तो क्रिकेट के द्वारा क्या है, आ, इंडिया ने पाकिस्तान को हरा दिया तो इंडिया के अंदर एक लहर उठती है कि हम तो भाई आ, बहुत ही अच्छे हैं स्पोर्ट्स के अंदर। वैसे ही राष्ट्रीय खेल अपनाया गया है हॉकी, तो ये क्या है, साइकोलॉजी साइकोलॉजिकल डायमेंशन है जिसके द्वारा लोगों में राष्ट्रीय एकता लाने के प्रयास किए जाते हैं। राष्ट्रीय एकता के मार्ग में आने वाली बाधाएँ। राष्ट्रीय एकता के मार्ग में आने वाली बाधाओं में सबसे बड़ा जो इंडिया के अंदर फैक्ट है वो है जातिवाद। जातिवाद की समस्या ने राष्ट्रीय एकता के मार्ग में बाधा पहुंचाई है। श्री जयप्रकाश नारायण ने एक बार कहा था, भारत में जाति सबसे महत्वपूर्ण राजनीतिक दल है। जातीय संगठनों ने भारत की राजनीति में वही हिस्सा लिया है जो पश्चिमी देशों में विभिन्न हित, हितों व वर्गों ने लिया है। चुनाव के समय उम्मीदवारों का चयन जाति के आधार पर किया जाता है और चुनाव प्रचार में जाति के नाम पर वोट मांगे जाते हैं, यानी जाति के आधार पर पूरा का पूरा देश बटा है। ये स्वर्ण है, ये शूद्र है, ये उच्च जाति का है, ये निम्न जाति का है। उच्च जाति वाले निम्न जाति से नफरत करते हैं और निम्न जाति वाले उच्च जाति से नफरत करते हैं, जिसके द्वारा क्या है, National Unity की जो संभावनाएँ हैं वो कम हो जाती है। नेक्स्ट है भाषाई उन्माद। भारत एक बहुभाषी राज्य है, मल्टीलिंगुअल स्टेट है। 1927 में जो भाषा सर्वेक्षण प्रयास का प्रकाशन किया गया था उसके अनुसार भारत में 179 भाषाएँ और 544 बोलियाँ तथा कुल मिलाकर सोलह मातृ भाषाएँ थी। और 1961 की जनगणना के अनुसार भारत में ये जो एक भाषाएँ थी ये एक एक हज़ार अठारह भाषाएँ हो गई थी। 1961 में 1018 भाषाएँ बोली जाती है, उसमें से 26 मुख्य है और संविधान की आठवीं अनुसूची में उनमें से 22 भाषाओं का वर्णन किया गया है। और भाषा के आधार पर द्वेष और मतभेद एकता में बाधा बनते हैं। किस तरीके से आप देखते हैं 1956 के अंदर इंडियन स्टेट का रीऑर्गेनाइजेशन किया गया भाषा के आधार पर। उससे पहले उन्नीस सौ तिरपन में आप देखते हैं आंध्र प्रदेश के अंदर एक आंदोलन चलाया जाता है भाषा के आधार पर, और जो रामुलु थे उनकी जब मृत्यु होती है तो उसके बाद किस तरीके से दंगे भड़कते हैं और उसके बाद भाषा के आधार पर अलग-अलग राज्यों में जो डिमांड उठती है वो National Unity के लिए बहुत ज़्यादा घातक सिद्ध होती है। आप देखते हैं गुजरात के अंदर गुजरात गुजरातियों के लिए, महाराष्ट्र के अंदर महाराष्ट्र मराठियों के लिए और इसी तरीके से असम असमियों के लिए इस प्रकार की जो मांगे उठती है वो कहीं ना कहीं भाषाई उन्माद का ही एक प्रमुख कारण है और ये National Unity के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक है। नेक्स्ट है क्षेत्रवाद।
अनेक राजनीतिक दल भारत को राष्ट्र के स्थान पर बहुराष्ट्रीय बनाना चाहते हैं। कार्यकुशलता के स्थान पर धरती के सपूत यानी सन ऑफ सॉइल का नारा इसी की उपज है तथा देश में अनेक क्षेत्रीय दल खड़े हो गए हैं। वे सभी राजनीतिक स्वार्थों के कारण राष्ट्रीय एकीकरण के मार्ग में बाधा बनते हैं। नेक्स्ट है इलिटरेसी या निरक्षरता। भारत की अधिकांश जनता अशिक्षित है या कम पढ़ी लिखी है। ठीक है, अशिक्षित नहीं बोल सकते, भारत में लिटरेसी ऑलमोस्ट 74% से ज़्यादा है, तो वो लिटरेसी है। ठीक है, लिटरेसी है लेकिन एजुकेशन नहीं है। लिटरेसी का मतलब कि साइन करने आ गया, थोड़ा बहुत पढ़ना आ गया, वो एक्चुअल में शिक्षा नहीं होती है। शिक्षा का मतलब होता है कि आप अच्छा भला बुरा, आपके साथ राजनीति की जा रही है, आपकी जो उस लेवल की जब समझ बनती है तभी आपको शिक्षित कहा जाता है। तो भारत की अधिकांश जो जनसंख्या है वो निरक्षर नहीं है बल्कि अशिक्षित है, जिस कारण स्वार्थी नेता स्वार्थों की पूर्ति के लिए आम जनता को आसानी से मनचाहे रास्ते पर ले जाते हैं और अनपढ़ जनता स्वार्थ स्वार्थी नेताओं की बातों में आकर आंदोलन के पथ पर चल पड़ती है और नेशनल इंटीग्रेशन और यूनिटी को खतरा पहुँचता है। नेक्स्ट है असंतुलित विकास। भारत जैसे विशाल देश में सारसता पैदा करने के लिए उनके सभी भागों और इलाकों का संतुलित विकास का लाभ समाज के प्रत्येक वर्ग और व्यक्ति को मिलना चाहिए, लेकिन सन उन्नीस सौ सैंतालीस से आज तक ये संभव नहीं हो पाया है। इससे राष्ट्रीय एकता की समस्या और जटिल हुई है। नेक्स्ट है आपका सांप्रदायिकता। भारत एक बहुधर्मी राज्य है। भारतीय संविधान में यद्यपि धर्मनिरपेक्ष शासन प्रणाली की व्यवस्था आ, आ, की गई है, परंतु भारत में सांप्रदायिकता की समस्या ने दिन प्रतिदिन अधिक गंभीर रूप धारण किया है। वर्तमान समय के लोगों को अपने राष्ट्र की अपेक्षा अपने धर्म के साथ अधिक प्रेम है। सांप्रदायिक भावना की अपेक्षा घृणा तथा अविश्वास की भावना भारत के अंदर बढ़ी है। कई दंगे हुए हैं धर्म के नाम पर, वो बाबरी मस्जिद कांड हो, वो 2003 का गोधरा कांड हो, या फिर आप उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत का विभाजन देख लो, तो सांप्रदायिकता एक बहुत बड़ा फैक्टर है जो National Unity के लिए खतरनाक है। नेक्स्ट है समाजवाद की असफलता। सोशलिज्म की असफलता ने भी भारतीय राष्ट्रीय एकता की समस्या को पैदा किया है। यदि समाजवाद सफल हो जाता तो आर्थिक विकास का फल सभी को चखने को मिलता।
अब बेरोजगारी, पिछड़ापन, गरीबी, आर्थिक असमानता आदि ऐसे ही विघटनकारी आर्थिक तत्व है जो देश में भावनात्मक एकता पैदा नहीं होने देते, जिससे गंभीर राजनीतिक समस्याएँ उठ खड़ी होती है और देश की राजनीतिक व्यवस्था को खतरा पहुँचता है। यानी गरीब आदमी जो अपने पेट तक सीमित है, सुबह से शाम तक बस पेट भरने तक सीमित है, वो कहाँ राजनीति में अपना हिस्सा ले पाएगा। उसको तो बस यही लगता है कि भाई ये हमारे काम की चीज़ नहीं है राजनीति तो, और ये तो जो अमीर लोग हैं वो तो देश को चलाते हैं और हमें भी वो लूट रहे हैं, और इस तरीके से National Unity नहीं बन पाती है। नेक्स्ट है भ्रष्टाचार। भारतीय प्रशासन एक महत्वपूर्ण विशेषता इसकी है भ्रष्टाचार, और इसने भी राष्ट्रीय एकता में बाधा पहुंचाई है। प्रशासन में भ्रष्टाचार का बोलबाला है और चारों तरफ भाई भतीजावाद चल रहा है, जिसके कारण जनता का विश्वास प्रशासन के प्रति नहीं रहा है। इसके फलस्वरूप दंगे फसाद होते हैं जो राष्ट्रीय एकता में बाधक होते हैं। नेक्स्ट है विदेशी ताकतें। विदेशी ताकतें कुछ वर्षों से भारत में अस्थिरता पैदा करने की कोशिशें कर रही है। भूतपूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने कई बार कहा कि विदेशी ताकतों से भारत की एकता व अखंडता को खतरा है। पाकिस्तान खुले रूप में पंजाब तथा जम्मू कश्मीर से आतंकवादियों को आधुनिक हथियार और वित्तीय सहायता दे रहा है। इसके साथ साथ आपका चाइना भी कई बार इंटरफेयर कर चुका है हमारी जो इंटरनल मैटर है, तो विदेशी ताकतें भी हमारी यूनिटी के लिए खतरा है। अब आता है भारत में राष्ट्रीय एकता के लिए किए गए विभिन्न प्रयास। राष्ट्रीय एकता सम्मेलन 1961 में होता है और पंडित जवाहरलाल नेहरू की प्रेरणा से 28 सितंबर 1961 को राष्ट्रीय एकता सम्मेलन हुआ, जिसमें राष्ट्रीय एकता की समस्या पर विचार किया गया। जो मुख्य निर्णय लिए गए वे इस प्रकार से हैं। सबसे पहला, प्रत्येक वयस्क नागरिक यह प्रतिज्ञा करे कि वे झगड़े का निपटारा शांतिपूर्ण ढंग से करेगा। देखिए 1961 में हुआ था राष्ट्रीय एकता सम्मेलन, ये स्पेलिंग आपने ठीक कर लेना है, राष्ट्रीय एकता सम्मेलन। और ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पहला राष्ट्रीय एकता सम्मेलन कब हुआ? ये हुआ था 1961 में पंडित जवाहरलाल नेहरू की प्रेरणा से, और ये पहला सम्मेलन था। इसमें जो विचार किए गए, इसमें प्रत्येक वयस्क नागरिक ये प्रतिज्ञा करे कि वह झगड़े का निपटारा शांतिपूर्ण तरीके से करेगा। शिक्षा पद्धति में इस प्रकार से सुधार लाया जाए जिससे हिंदी का विकास हो। राजनीतिक दलों, समाचार पत्रों, छात्रों और जनता के लिए आचार संहिता निश्चित की जाए।
आर्थिक विकास में पिछड़े क्षेत्रों के विकास पर विशेष ध्यान दिया जाए। इस एकता सम्मेलन में अपनी सिफारिशों को सिफारिशों को लागू करने के लिए प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में राष्ट्रीय परिषद की स्थापना भी की गई थी। वर्ष उन्नीस में संविधान का सोलहवां संशोधन किया गया। इस संशोधन द्वारा ये निश्चित किया गया कि राज्य विधानमंडल या संसद का चुनाव संसद का चुनाव लड़ने से पहले तथा चुने जाने के बाद प्रत्येक उम्मीदवार को ये शपथ लेनी पड़ती है कि मैं भारतीय संविधान के प्रति वफादार रहूँगा और भारत की एकता, अखंडता व प्रभुसत्ता को बनाए रखूँगा। बयालीसवें संशोधन द्वारा प्रस्तावना में संशोधन करके राष्ट्र की एकता के साथ अखंडता शब्द भी जोड़ दिया गया है। राष्ट्रीय एकता परिषद पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ अड़सठ। भारत सरकार ने मार्च 1968 में राष्ट्रीय एकता परिषद की स्थापना की, जिसमें सभी क्षेत्रों के 55 सदस्य थे। जून उन्नीस सौ अड़सठ में इसकी बैठक हुई, जिसमें निम्नलिखित विषयों पर सुझाव दिए गए। ये सुझाव क्षेत्रीय एकता, सांप्रदायिकता और शिक्षा संबंधी थे। ये भी सुझाव दिया गया कि जो व्यक्ति अफवाहें फैलाता है उन्हें दंड देना, पुलिस अधिकारी जो अपने कर्तव्य का पालन नहीं करते उन्हें पद से हटाने का सुझाव दिया गया था। तो ये था राष्ट्रीय एकता पुनर्गठन 1968 में जो किया गया था, उसमें ये तीन प्रमुख सुझाव थे: क्षेत्रीय एकता, सांप्रदायिकता का निपटारा और शिक्षा संबंधी। ओके, तो राष्ट्रीय एकता के लिए नेक्स्ट है राष्ट्रीय एकता के लिए सात सूत्री कार्यक्रम। जून 1975 में आंतरिक आपातकालीन घोषणा के बाद श्रीमती गांधी ने राष्ट्रीय एकता की समस्या पर विचार करने के लिए दो समितियों का गठन किया। इनमें से एक समिति के अध्यक्ष ब्रह्मानंद रेड्डी थे और दूसरी समिति के अध्यक्ष प्रोफेसर नुरुल नुरुल हसन थे। ब्रह्मानंद रेड्डी की अध्यक्षता में 28 नवंबर 1976 को दिल्ली में एक बैठक आयोजित की गई, जिसमें राष्ट्रीय एकता के लिए सात सूत्री कार्य, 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 कार्यक्रम तैयार किया गया था। ये सात सूत्र छात्र हिंसा, औद्योगिक संबंध, उग्रपंथियों की हिंसा, अल्पसंख्यक, हरिजनों से अच्छा बर्ताव, अनुसूचित जनजातियों तथा क्षेत्रीय समता से संबंधित विचार। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज क्या है आपके लिए कि राष्ट्रीय एकता के लिए सात सूत्री कार्यक्रम कब लाया गया था? ये लाया गया था जून 1975, आंतरिक आपातकाल की घोषणा के बाद श्रीमती गांधी ने इसे लाया था, इमरजेंसी लागू करने के बाद।
और बेसिकली दो समितियाँ गांधी ने बनाई थी उस दौरान, एक थी ब्रह्मानंद रेड्डी समिति और दूसरी थी प्रोफेसर नूरुल समिति, ठीक है, नूरुल हसन समिति। और ब्रह्मानंद रेड्डी की अध्यक्षता में 28 नवंबर 1976 को दिल्ली में जो बैठक आयोजित की गई थी उसमें यह सात सूत्रीय कार्यक्रम तैयार किया गया था। किसकी अध्यक्षता में? ब्रह्मानंद रेड्डी की अध्यक्षता में 28 नवंबर 1976 को हुई थी और इनकी अध्यक्षता में ये सात सूत्रीय कार्यक्रम जारी किया गया था। और सात सूत्र भी आपको याद रखने पड़ेंगे कि ये सात सूत्र कौन से थे। छात्र हिंसा, औद्योगिक संबंध, उग्रपंथियों की हिंसा, अल्पसंख्यक हरिजनों से अच्छा बर्ताव और अनुसूचित जनजातियों तथा क्षेत्रीय समता से संबंधित। 1981 में सांप्रदायिक सद्भाव संबंधी समिति राष्ट्रीय परिषद की सिफारिशों के अनुसार गठित की गई। राष्ट्रीय एकता परिषद का पुनर्गठन किया गया 1990 में। राष्ट्रीय मोर्चा की सरकार ने 3 फरवरी 1990 को राष्ट्रीय एकता परिषद का पुनर्गठन किया ताकि तत्कालीन प्रधानमंत्री वीपी सिंह की अध्यक्षता में गठित इस परिषद के सदस्यों में सात कैबिनेट मंत्री, आठ राष्ट्रीय परिषद राजनीतिक दलों के प्रमुख, सत्रह मान्यता प्राप्त क्षेत्रीय दलों के प्रतिनिधि, चालीस प्रतिष्ठित व्यक्ति, तेरह पत्रकार, पाँच महिलाएँ व पाँच जो श्रमिक प्रतिनिधि इसमें शामिल थे और तीन आयोगों के अध्यक्ष भी इसके अंदर थे। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ स्पेलिंग मिस्टेक है, वो आपने सही कर लेनी है, मे बी टेक्निकल मिस्टेक है कंप्यूटर के द्वारा, लाइक यहाँ पे प्रधानमंत्री, ठीक है, और यहाँ पे जैसे ये मंत्री आपका आ गया, तो इसमें कुछ स्पेलिंग मिस्टेक है, टेक्निकल मिस्टेक है, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, वो आपने सही कर लेना है। तो इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे जो इस स्लाइड से हमें मिली है कि राष्ट्रीय एकता के लिए सात सूत्री कार्यक्रम 28 नवंबर 1976 को ब्रह्मानंद रेड्डी की अध्यक्षता में। दूसरा है 1990 में पुनर्गठन होता है राष्ट्रीय एकता परिषद का, और राष्ट्रीय मोर्चा की सरकार ने 3 फरवरी 1990 को इसका पुनर्गठन किया। और इसमें क्या किया गया, पुनर्गठन में क्या किया गया, परिषद के अंदर सात कैबिनेट मंत्री रखे गए, आठ राष्ट्रीय परिषद, आठ राष्ट्रीय परिषद राजनीतिक दलों के प्रमुख उसमें रखे गए, ठीक है, ये आठ राजनीतिक दलों के प्रमुख हैं, आठ राजनीतिक दल उस दौरान जो राष्ट्रीय दल हुआ करते थे। सत्रह मान्यता प्राप्त क्षेत्रीय दलों के प्रतिनिधि इसमें थे, ठीक है, आठ आपके राष्ट्रीय दल या मान्यता प्राप्त दल और सत्रह इसमें थे क्षेत्रीय दल और चालीस प्रतिष्ठित व्यक्ति थे, तेरह पत्रकार इसके अंदर रखे गए थे। पा, पाँच महिलाएँ थी और पाँच श्रमिक प्रतिनिधि और तीन आयोगों के अध्यक्ष थे। इसमें एस सी आयोग हो गया, योजना आयोग हो गया आ, और आपका महिला आयोग हो गया। तो ये आयोगों के अध्यक्ष भी इसके अंदर थे। तो सबसे लास्ट में देख लेते हैं निष्कर्ष। दोस्तों, भारत एक विशाल देश है। भारत में संविधान के अंतर्गत लोकतंत्र, धर्मनिरपेक्षता तथा समाजवाद की धारणा को अपनाया गया है, लेकिन इतना होने के बावजूद भी कुछ समाज विरोधी तथा राष्ट्र विरोधी तत्व भारत की एकता एवं अखंडता के मार्ग में बाधा बने हुए हैं। भारत में किसी भी नागरिक के साथ किसी भी आधार पर भेदभाव नहीं किया जाता है, लेकिन फिर भी राष्ट्रीय एकता की समस्या एक गंभीर समस्या बनी हुई है। इस समस्या के उचित समाधान पर भी भारतीय राष्ट्रीय सरकार, राजनीतिक दलों तथा गैर सरकारी संस्थाओं और संगठनों द्वारा राष्ट्रीय एकता के कार्य की सफलता को विश्वसनीय बनाने के लिए भरपूर प्रयत्न किए जाने चाहिए। तो दोस्तों, ये था आज का एक लेक्चर जिसके अंदर हमने National Unity को समझा। सो फ्रेंड्स, आज आज की वीडियो में इतना ही। Thank you, thanks for watching.